हेलो दोस्तों, मैं संतोष और आप देख रहे हैं Vlogger VDO. आज हम खड़े हैं आगरा। चूँकि आपको बता दूं, ये वीडियो है 2022 का और 2020 में जब कोरोना काल था तब हमारी शादी की 25वीं सालगिरह थी। उस समय शर्मा जी गुजरात थे और मैं थी राजस्थान, तो एनिवर्सरी ढंग से बच्चे सेलिब्रेट नहीं कर पाए। तो 2022 में हमें सरप्राइज़ गिफ्ट मिला आगरा के टूर का। चूँकि ये पहला टूर है मेरा बिना बच्चों के, सिर्फ शर्मा जी के साथ। तो सब कुछ बच्चों ने ऑनलाइन बुक कर रखा था, हमें पता भी नहीं था कि हम कहाँ जा रहे हैं, क्या बुक किया हुआ है। बहुत शानदार होटल था, फाइव स्टार, और बहुत ही सुविधाओं से युक्त, बहुत अच्छे ढंग से इसको <laughs> सारी व्यवस्था थी। कुल मिलाकर जीवन में पहली बार बच्चों ने इस तरह का सरप्राइज़ दिया था, काफ़ी अच्छा लगा। गाड़ी बुक थी तीन दिन के लिए, होटल बुक था, सिर्फ हमें घूमना था, खाना पीना, मौज मस्ती, जो शायद मैंने कभी की नहीं, सिर्फ शर्मा जी के साथ। बच्चों के साथ हमारा घूमने का प्रोग्राम बनता रहता है, लेकिन ये पहला टूर था जो सिर्फ मेरा और शर्मा जी का था। तो पहले दिन हम घूम के आए, लेकिन दूसरे दिन सुबह सुबह जल्दी निकले हैं हम होटल से और आज हमें देखना है ताजमहल। ताजमहल सुबह जल्दी देखा जाता है तो ज़्यादा सुंदर लगता है, धूप में ज़्यादा देख नहीं पाते उसको। यहाँ जब हम इंटर हुए थे उस समय का ये सीन है, जहाँ हम एंट्री लेते हैं ताजमहल में, वहाँ काफ़ी एंट्रेंस इसका अच्छा बनाया हुआ है और सामने से देखते ही ताजमहल हमें साफ दिखाई दे रहा है। और जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं नज़ारा बहुत ही खूबसूरत होता है। ये बाहर की मीनार है जो परकोटा बना हुआ है ताजमहल का, जहाँ से एंट्री ली जाती है। काफ़ी लंबी चौड़ी भीड़ है और ठीक सामने ये पूरा पार्क बना है, खुला मैदान है और ये सुंदर सा ताजमहल, प्रेम का प्रतीक ये ताजमहल काफ़ी खूबसूरत है। सुबह का समय है तो चिड़िया चहक रही है, हरियाली है और ऐसे में काफ़ी लोगों की भीड़ है और सब कोई ताज के आगे फ़ोटो खिंचाने का इच्छुक है, लेकिन नंबर धीरे धीरे सबका आ रहा है। बहुत खूबसूरत ताज और ये शर्मा जी लाइन में लगे हैं फ़ोटो शूट के लिए, लोग बारी बारी से आ रहे हैं। ये मुमताज़ महल का मकबरा है जिसे हम ताजमहल कहते हैं। बहुत सुंदर है। उगते हुए सूरज की जब पीली किरणें, रोशनी यहाँ गिर रही है तो इसमें हल्का पीलापन आ गया है, लेकिन फिर भी एक अलग ही शाइन है, अलग ही चमक है। ये ताज के पीछे का नज़ारा है। पीछे यमुना नदी बहती है और नदी सुबह सुबह के समय बहुत ठंडी ठंडी हवा आ रही है इस नदी से। और नदी के ठीक सामने दूसरी तरफ है मेहताब बाग बना हुआ, वहाँ से ठंडी हवा आ रही है।
और इधर शर्मा जी फ़ोटोशूट में लगे हुए हैं। <laughs> पहला सफ़र है, पहला टूर है हमारा और शर्मा जी का। शादी के आज उनतीस साल होने को आए हैं, लेकिन बच्चों के बगैर हम कहीं गए नहीं। तो हमारा मन तो बच्चों में लगा हुआ है, लेकिन बच्चों ने अच्छा से प्लान किया था तो उसको सक्सेस तो करना था हमें, इसलिए घूम रही हूँ। मुझे चूँकि ऐसी ऐतिहासिक चीज़ें देखना अच्छा लगता है, कलात्मक चीज़ें देखना अच्छा लगता है, और ताजमहल तो प्रेम का प्रतीक है। हर एक इंसान यहाँ जाना चाहता होगा जिसके मन में किसी के प्रति प्रेम है, तो हर इंसान के मन में होता ही है प्रेम। और यहाँ लोग फ़ोटोशूट में लगे हुए हैं। tajmahal kisne bnaya, क्यों बनाया, किस चीज़ से बनाया, बनाने के बाद क्या किया, इन चीज़ों में हम नहीं जाएंगे। हम सिर्फ ताज की सुंदरता निहारेंगे। इसके दोनों साइडों में अरबी फ़ारसी से कुछ लिखा हुआ है, लेकिन ये लिपि न तो मेरी समझ में आ रही है और न ही मैं समझने की इसको कोशिश करूँगी, क्योंकि क्या लिखा है इतिहास में ज़्यादा रुचि नहीं है मेरी। और जो सौंदर्य है उसको देखेंगे। ये उगते हुए सूर्य की किरणें जब सामने से आ रही है तो बहुत खूबसूरत नज़ारा है ये। जिधर देखो उधर ही सौंदर्य बिखरा पड़ा है, लेकिन इस सौंदर्य को नज़रों में कैद किया नहीं जा सकता। स्मृति हमारी शॉर्ट होती है, छोटी होती है, जल्दी से उसमें से सारी चीज़ें कैप्चर नहीं हो पाती, इसलिए इस कैमरे की सहायता से मैं इसको कैप्चर कर रही हूँ कि बुढ़ापे में जब भी मुझे ये सारी चीज़ें याद आएगी या जब मैं फ्री होंगी तो इन सारी चीज़ों को दोबारा से देख पाऊँगी। मेरी आने वाली पीढ़ी देख पाएगी कि मेरी दादी और नानी कहाँ गई थी और क्या-क्या किया था, क्या-क्या वहाँ पे उन्होंने देखा। नीचे जो बड़ा सा बाग बना है यहाँ हर कोई घूम सकता है, लेकिन ऊपर गुंबद तक आने के लिए ये सीढ़ियाँ हैं। इन सीढ़ियों से चढ़ के ऊपर आया जाता है। फिर ये जो गुंबद बने हैं या जिसको हम मेन भाग कहते हैं ताजमहल का, यहाँ तक आने के लिए आपका टिकट लगता है। यदि आप इसको देखना चाहते हैं अंदर से या नज़दीक से देखना चाहते हैं ताजमहल को, तो आपके लिए टिकट लगती है। लेकिन यदि आप ताज को दूर से ही देखने से संतुष्ट हैं, खुश हैं, सिर्फ बगीचा देखना चाहते हैं नीचे से, तो उसके लिए आपके लिए कोई टिकट का प्रावधान नहीं है, कोई पैसे नहीं लगेंगे आपके। काफ़ी बड़ा बाग है नीचे और जहाँ काफ़ी लोग आते हैं। ये दूर से छोटे-छोटे लोग दिख रहे हैं हमें, शर्मा जी भी खड़े हैं नीचे। तो उस सामने जो पार्क दिखाई दे रहा है, यहाँ पर घूमने का, रुकने का कोई चार्ज नहीं है। यहाँ आप आराम से फ़ोटो शूट कर सकते हैं। और ताजमहल पीछे से दिखता भी बहुत सुंदर है, बहुत खूबसूरत दिखता है। वहाँ तक आप आएंगे, जो सामने भीड़ दिख रही है वहाँ तक आप आ सकते हैं बिना पैसों के। यहाँ कुछ फ़ोटोशूट हमने भी किया।
करीब आठ बजे हम वापस होटल की तरफ रवाना हो गए। बहुत इंजॉय किया हमने, बहुत सुंदर सुंदर नज़ारे को कैप्चर किया। और ये बाहर का परकोटा है, चारों तरफ इस तरह के चार दरवाजे बने हुए हैं, लेकिन एंट्रेंस इधर से ही होता है tajmahal के अंदर आने के लिए। फिर चारों तरफ बगीचा है। होटल आने के बाद हमने भरपेट नाश्ता किया और नाश्ता करने के बाद पूरे दोपहर हमने आराम किया।